अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं crime today news.
Janab mujahid hashmi साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में आए हैं और एक अहम मौजू पे बात करने वाले हैं। हम कुछ सवालात करने वाले हैं कि आज के जो हालात हैं, जो मुल्क के मौजूदा जो हालात हैं, वैसे नज़र जो जमात उलमा की जो इजलास चल रहा है और जिसमें जमात के बारे में जो बात हुई है, मौलाना महमूद मदनी साहब ने रो रो कर जो है ये बयान दिया है कि हर जुल्म जो है मुसलमान बर्दाश्त कर लेगा, हर सितम बर्दाश्त कर लेगा इस मुल्क के लिए। आप इसको कितना मुनासिब समझते हैं और किस तरफ हमारा ये मुल्क जा रहा है, उलमाए दीन किस तरफ जा रहे हैं?
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, जहाँ तक जमीयतुल उलमा का ताल्लुक़ है, जमीयतुल उलमा वो तंज़ीम है जिसने इस मुल्क की आज़ादी की तहरीक में अपना सबसे बेहतरीन जो है किरदार रोल उन्होंने अदा किया। और उसकी तारीख़ ये है कि पैंसठ हज़ार उलमा के नाम जो शहीद हैं इस मुल्क के लिए मारे गए हैं, उनके नाम जो है मुसलमानों के नाम उसमें लिखे हुए हैं। वो उलमा अलग थे, मुखलिस थे, दीनदार थे, काबिल थे। उन्होंने जो है इस मुल्क की आज़ादी के लिए जो क़ुर्बानियाँ जो दी हैं, इसके साथ साथ वो जहाँ तक जा सकते थे, जिस मैदान में अपने आप को वो काबिल समझते थे, उस हद तक उन्होंने काम अंजाम दिया। लेकिन जब सियासी पैतरे बाजियों का मैदान उनके सामने जब आया, उन्होंने कहा कि हम इस काबिल नहीं कि हम इसका मुकाबला कर सकें, लिहाजा क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हवाले उन्होंने सियासत के मैदान को कर दिया। वो ये वो तंजीम है। लेकिन आज की जमीयतुल उलमा जो है उसका दूर दूर तक इस उस जमीयतुल उलमा से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आज की जमीयतुल उलमा अपनी मफादात की असीर और किसी सियासी जमात के लिए कि ग़ुलाम आला कार बनी हुई है। ख्वाह वो जो है महमूद मदनी की हुई और चीचा भतीजे दोनों जमातों का वही सूरत हाल है। आप ये देखेंगे कि जमीयत हमेशा कांग्रेस की आलाकार और ग़ुलाम रही और आज भी जो है बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद भी वो हमेशा जो है कांग्रेस से वफ़ादार रहे। ख्वाह आप हमारी मस्जिदें तोड़ें, उसको शहीद करें और हज़ारों फसादात आप हमको तोहफ़े में दें, मसाजिद को गिराएं, लेकिन उसके बावजूद हम आपके वफ़ादार हैं, वफ़ादार रहेंगे। तो उलमा की ये फ़ौज हमेशा अपनी मफादात की असीर रही और कभी भी जो है अल्लाह के वफ़ादार नहीं। हाँ, ये और बात है कि वो अल्लाह का नाम लेते रहे, दीन का नाम लेते रहे। इस नाम के एवज़ उन्होंने लोगों से जो है करोड़ों रुपया जो उन्होंने वसूल किया और एतमाद ये वसूल किया, यकीन वसूल किया, तक़द्दुस को वो जो है मनसब पर फ़ायदा होने की कोशिश करते रहे। लेकिन मुसलमानों की जिस तरीक़े से वो उनको अपनी रहनुमाई करनी चाहिए थी उसमें मुकम्मल तरीके से नाकाम रहे, बल्कि अपने मफादात के वसीर रहे हैं।
यहाँ आपने जो सवाल किया कि जो है रोते हुए उन्होंने कहा कि उन्होंने सिर्फ इतना ही नहीं कहा, आप और और बात को भूल चुके हैं वो। उन्होंने कहा कि मुसलमान हर जुल्म बर्दाश्त कर लेगा, मुल्क का नाम ख़राब होने नहीं देगा। बेइज्जत होकर खामोश हो जाना कोई मुसलमानों से सीखे। यानी मतलब ये है कि मुसलमानों को जो है बेइज्जती का दर्स दिया जा रहा है, जुल्म बर्दाश्त करने का जो है आपको दर्स दिया जा रहा है, और ये कहा जा रहा है कि जो है आप मोहब्बत का पैगाम आप ज़रूर दीजिए, लेकिन जो है अगर आप इक्तफ़ा किस पर कर रहे हैं, आप आप किस पर यकीन कर रहे हैं, आप किस पर एतमाद कर रहे हैं, आप अपनी उन मंसूबों पर उन और आलाकारी पर, उन जमातों पर आप जो यकीन कर रहे हैं जो गुज़श्ता कि बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद जो है जो आपने मौक़ मौक़ इख्तियार करना, जो सबक आप हासिल करना चाहते हैं वो सबक आपने हासिल नहीं किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कि तुम जो यहूद और नसारा और काफिर को, मुशरिकीन को अपना दोस्त ना बनाओ, तुमने उनको अपना दोस्त बना लिया और उनकी जो है किसी भी वादे पर आप भरोसा ना करो। लेकिन आपने हमारा और और उलमा इकराम का शुरू से इख्तिलाफ़ ये रहा बाबरी मस्जिद तहरीक में, बाबरी मस्जिद का दरवाज़ा खुलने के साथ ही हम जो मैदान अमल में हम जो रहे, क्या मरतबा जेल जो जाना हुआ हमको, उसका मकसद ये है कि हम ये चाहते, शुरू से हमारा इख्तिलाफ़ ये था कि आप हरगिज़ ये ना कहें कि आप मुकम्मल तरह से ईमान और यकीन की हद तक इस ताग़ूत की अदालत पर ईमान रखें, भरोसा रखें। आप आप अपने किरदार अदा अदा करें, मुकदमा लड़ लें, बस काफ़ी है, बाकी छोड़ दें अल्लाह के ऊपर, आलम अदालत से रुजू हों। लेकिन आपने इस बाबरी मस्जिद को अपनी ज़्यादा समझ कर उसका सौदा जो आपने किया उन्नीस सौ इक्यानवे के कानून के तहत कि जो है वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप का जो कानून है कि जो भी जो है उन्नीस सौ सैंतालीस का जो है जो इबादतगाह रही उसका मौक़ वही रहेगा, आज उसको चैलेंज किया जा रहा है। ये वही मार है, ये आपने अल्लाह पे की अहकामात को नज़रअंदाज करके आपने अपने मौक़फ़ को, अपने जो है अपने आप को जो काबिल समझ कर जो मौक़फ़ इख्तियार किया, वही आप जो है आपकी वजह से आज मिल्लत इस्लामी को ये इस दौर से गुजरना पड़ा, यह भुगतना पड़ रहा है। आज मुसलमान एक मुल्क की हर मस्जिद आज निशाने पर है, आज हर तारीख़ी जो है चीज़ आज है मुसलमानों की जो है निशानियाँ जो आज निशाने पर है मुसलमानों की, वो मुसलमानों की हर चीज़ को निशाने पर लगा दिया गया है। तो आज ये है आप किस तरीके से उसका, उसका मुकाबला करेंगे? क्या ये जो है इस तरीके से अगर इख्तियार किया गया और अगर आपने ताग़ूत की अदालत पर भरोसा अगर किया, उन्होंने अगर फैसला गलत दे दिया, तो आज मुल्क की हर मस्जिद को खोद दिया जाएगा और कहा जाएगा जो है यहाँ पर ये भगवान है, वहाँ पर वो भगवान है। उनके पास तैंतीस करोड़ भगवान हैं, मॉडर्न भगवान को छोड़कर कोई भगवान की कमी तो है नहीं उनके पास।
तो फिर आप किस तरीके से इस्लाम को बचाएंगे, किस तरीके से मसाजिद की आप हिफाजत करेंगे, क्या मौक़िफ़ अख्तियार करेंगे? शरीयत में मदाखलत को आपने जो है कबूल कर लिया और जो है हर लिहाज से हर मैदान पर आपकी शिकस्त जो है आपके जो है मौक़िफ़ की वजह से हो रही है। तो फिर जो है आप ये कहते हैं कि भाई मोहब्बत का नफ़रत का जवाब मोहब्बत से देंगे, लेकिन आपने शिर्क का जवाब तौहीद से देना कभी आपने नहीं सीखा। मुशरिकीन को जो है के ख़िलाफ़ जो मौक़िफ़ इख्तियार किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उनको तौहीद की जो दावत दी और बता दिया कि जो है पलट कर हमको जो है जो वार जो करना है इस दीन हक के गलबे के लिए, उस मौक़िफ़ को आपने इख्तियार नहीं किया। और आप लोगों ने मिल्लत इस्लामी को मिल्लत उम्मत वाहिदा नहीं बनाया आपने, बस जो है आप अपनी रोटियां सेकने में रह गए और जो है यही काम आप करते रहे। तो बोलने का मतलब ये है कि आज आप लोग हरगिज़ मुखलिस अगर मुखलिस अगर आप होते तो इससे है अगर आप मुसलमान के घर में ये तमाम सिया मजहबी जमातें बैठकर मिठाई नहीं खाते थे। अब अफसोस के साथ हमको ये कहना पड़ रहा है कि जिस दिन बाबरी मस्जिद का फ़ैसला आया उस दिन हम और हमारे दलित साथी हिंदू साथी जो है हम जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाह रहे तो हमको गिरफ्तार करके जो मुशीराबाद पुलिस स्टेशन में रखा गया। हमारे दलित साथियों ने यह कहा कि हमको जो है ये फ़ैसला मंजूर नहीं है, ये हम फैसले के हम खिलाफ हैं, हमको या मुकदमा आप दर्ज करके हमको जेल भेज दिया जाए, हम तो मस्जिद की तायीद में हैं, मंदिर के हम मुखालफत करते हैं। अगर यही मौक़ा अगर मुस्लिम उलमा किराम का अगर होता तो आज बात दूसरी होती। तो आज जो है किस जो है डगर कर किस जो है किस मुकाम पर आपने लाकर ठहरा कर दिया है। तो अब हमको सोचना चाहिए कि आपकी ये इजलास जो है क्या मौक़िफ़ इख्तियार करेगा, क्या मुसलमानों को दावत देगा, क्या जो जुल्म को बर्दाश्त करने की आप पयाम दे रहे हैं मिल्लत इस्लामिया को, बेइज्जत होकर रहना आप सिखा रहे हैं मिल्लत इस्लामिया को, इस अंदाज से ज़िंदगी इख्तियार करने का आप आपको दर्स दे रहे हैं। तो मुकाबला कैसा करेंगे हम इस रूए ज़मीन पर किस इज़्ज़त के साथ यहाँ पर रहेंगे, किस तरीके से हम अपनी शनाख्त को बरकरार रखेंगे, किस तरीके से हम अपनी मसाजिद की हिफाजत करेंगे, ये पयाम आखिर कौन देगा? वो कानून, वो जो बुलडोज़र चल, जो चल रहे हैं मुसलमानों के मकानों पर, इबादतगाहों पर, उसको कैसे रोका जाएगा? क्या आपके पास कोई जो है मुस्तकबिल की कोई जो है आपको कोई जो है आप पास जो है कोई मनसूबाबंदी आपके पास है? उम्मत वाहिदा जो है ना इस मुल्क में बना सके न किसी और जो है जगह जाकर आप, आप जिस तरह चंदा वसूल करने आप जाते हैं दीगर ममालिक को, इस जुल्म के ख़िलाफ़ आप इस पयाम को लोगों तक नहीं पहुंचा सके आप। हाँ, चंदे लेने के लिए दूसरे ममालिक को ज़रूर चले जाते हैं आप, लेकिन उम्मत वाहिदा बनने के लिए उस, उस रिश्ते के उस रिश्ते के जो है ताल्लुक से आप उनकी जो जिम्मेदारियां उसका एहसास दिलाने के लिए आपने कभी कदम नहीं उठाया आपने।
आप जो है किस वतन की बात कर रहे हैं, किस मुकाम की बात कर रहे हैं, किस मोहब्बत की बात कर रहे हैं, किस इज़्ज़त की बात कर रहे हैं आप कि जो है मुल्क का नाम ख़राब नहीं हो जाएगा। अरे यहाँ पर जो है मुसलमानों का नाम, इस्लाम का जो है तबाह बर्बाद किया, अल्लाह के शान में गुस्ताखी की जा रही है। तो क्या दीन का मौक़िफ़ है, क्या ईमान रखने वालों का मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए? वो पयाम तो देने से आप कासिर हैं आप। तो फिर हम ये कहते हैं आपसे कि अरे भाइयों, इस किस्म के उलमा पर आप हजरात कतई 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 किसी भी लिहाज से आप उन पर भरोसा न रखें, उनकी क़यादत पर कोई यकीन न करें और उनसे जो है अपने आप को अलग थलग दूर रखें। क्यों? इसीलिए कि बाबरी मस्जिद की शहादत से पहले भी वो कांग्रेस के आलाकार थे और आज भी दीगर अपने अपने मफादात के लिए सियासी जमातों की और आलाकार हैं, उनके वफादार हैं। तो फिर आपको हमको जो मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए, मैं सभी उलमा की बात नहीं कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क के ऐसे उलमा इकराम भी हैं जो जो है सही रास्ता जो है दिखाने के लिए, अपने हक़ के लिए लड़ना, सब कुछ करने के लिए आपको सिखाएंगे, आपकी रहनुमाई करेंगे, रहबरी करेंगे। लेकिन हमको मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए कि मैं एक आखिरी बात कहते अपनी बात को मैं ख़त्म करूँगा, वो ये कि सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुना बाबरी मस्जिद के मुतालिक, वो ये है कि ये बाबरी मस्जिद इसी तरीके से जो है हमारे जो है इबादतगाहों को निशाना बनाकर कहेंगे फलाने जो है देवता वहाँ पर पैदा हुए, तो उनकी और जो है जन्म स्थान कई और जगह भी मौजूद हैं। जिस तरीके से ये बाबरी मस्जिद को जो है शहीद करके उस मुकाम पर मंदिर को बनाया जा रहा है, फिर और जो मुकामात जो है रामचंद्र जी की जाय पैदाइश के दावेदार हैं, क्या पहले से मंदिर बने हुए, क्या उसको तोड़ दिया जाएगा, क्या ढा दिया जाएगा? यहाँ पर हो यह चुका है कि आपको चैलेंज करने की ज़रूरत इस बात पर कि आज जो है हिंदू धर्म किस किसे कहते हैं, आपको ये कहना चाहिए था। ये हिंदू धर्म आया जो bjp और आरएसएस या कायदीन के जो है तकारीर का नाम है, उनके मंसूबों का नाम है, उनके साजिशों का नाम है, या अपने आप को हिंदू किसी जो मस्जिद के जो ढा देने का नाम का के जो मुहिम चलाने वाले जो है आज आपके जो है हिंदू बन जा रहे हैं, आपके लीडर बन जा रहे हैं। तो मैं पूछता हूँ, क्या आए हिंदू भाई भाइयों, बिलखुसूस जो है शंकराचार्य, क्या आप लोग अपनी जो है किताबों से जो है दस्तबरदार हो चुके हैं? आप अपने श्लोकों से, अपने जो है वेदों से, मनुशास्त्र से आप जो दस्तबरदार हो चुके हैं, उसको जो है कि कोने में जो फेंक चुके हैं आप लोग? क्या आपका धर्म इन लोगों की तकारीर हैं या वो किताबें हैं? आपको ये तय करने की ज़रूरत है। अगर है तो आप इस बात का ऐलान करें, हम छोड़ चुके हैं उन किताबों को, उन मनुशास्त्र को, उस जो है वेदों को, उस गीता को हम छोड़ चुके हैं। आज जो हमारा धर्म है यही धर्म है कि बोलो फिर आप इसको आप।
अगर आपको हिंदू धर्म इतना अजीज़ अगर है तो जो इस्लाम के खिलाफ मुहिम चलाकर अपने आप को हिंदू साबित करने वालों, अपने आप को हीरो बनाने वालों, मैं तुमको चैलेंज करता हूँ इस बात का, हाँ चैलेंज करता हूँ इस बात का, हाँ चैलेंज करता हूँ इस बात का, अगर तुम हिंदू हो तो हिंदुओं के तुम्हारी किताबों के अनुसार मनुशास्त्र पर तुम अमल करके तुम बताओ, तुम अपने जो है गले में लुटकी लटका लो, अपने कमर में झाड़ू बंद कर बताओ कि हमको हिंदू धर्म अजीज है, तुम्हें करके तुम बताओ। जिस तरीके से मुसलमान डर जाता है, अल्लाह एक है, वहदहुल्लाह शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो वाहिद है, जब्बार है सब, वो जो क़हार है, वाहिद शरीक, क़ादिर है, मुक़्तदिर है। तुम अपने भगवानों की किसी एक बात पर मुत्तफिक होकर बताओ कि तुम वाकई तुम हिंदू हो, तुम करके बताओ। तुम हरगिज़ नहीं कर, कर, कर सकते कि वकुल जाहलक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा रब्बि ग़फिर वरहम व खैरुर राहिमीन। और आपको हमको जो है परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, बस इतना करना है, अल्लाह उनके साथ है जो ईमान पर साबित ख़त्म रहते हैं, ईमान पर चलते अल्लाह की मदद आती है। उस रास्ते पर चलें, अल्लाह को राज़ी करने के लिए इक़दाम करें। यकीनन जो मैदान अमल में रहता है अल्लाह की मदद उन्हीं को आती है जो शिकस्त खुर्दा ज़हनियत के हामिल है, जो रोते हैं लोगों के सामने, उनके लिए अल्लाह की मदद कभी नहीं आती। जो अल्लाह के सामने जो रोते हैं, गिड़गिड़ा गिड़गिड़ाते हैं और मैदान अमल में आकर जब दुआ करते हैं अल्लाह की मदद आती है। और जो बातिल जिसको अपनी हुकूमतों में ताकत है, ज़ाम है, वो चिकनाचूर होकर रह जाते हैं। रब्बी ग़फिर वरहम अंता खैरुर राहिमीन।